नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं jansandesh times और मैं कीर्ति। उत्तर प्रदेश की राजनीति को इस वक्त देखकर ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्द यूपी की राजनीति में बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है और उस उलटफेर वाली कयास को और हवा दे रहे हैं Social Media. यहाँ हम Social Media की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसी के जरिए राजनीति में एक नया मोड़ आया है। दरअसल प्रगतिशील समाजवादी पार्टी अध्यक्ष shivpal singh yadav ने अपने ट्विटर हैंडल से एक बड़ा संकेत दिया है। आपको बता दें, सीएम योगी और पीएम मोदी से मुलाकात के बाद shivpal singh yadav ने पीएम और सीएम और पूर्व डेप्यूटी सीएम दिनेश शर्मा को फॉलो करना शुरू कर दिया है। जी हां, योगी आदित्यनाथ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत उत्तर प्रदेश के पूर्व डेप्यूटी सीएम दिनेश शर्मा को ट्विटर हैंडल शिवपाल के जरिए फॉलो किया गया है। हालांकि इससे पहले शिवपाल सिर्फ पीएम और सीएमओ को ही फॉलो कर रहे थे, लेकिन मुलाकात के बाद शिवपाल इन नेताओं की पर्सनालिटी को फॉलो करना शुरू कर चुके हैं। असल में shivpal yadav ने ट्विटर पर पीएम मोदी और योगी को फॉलो किया है। अब राजनीति में यूं ही तो कुछ होता नहीं है, ऐसे में टाइमिंग को लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं। ऐसा माना जा रहा है कि शिवपाल ने एक तरह से अपने भविष्य के कदम का संकेत देने का काम किया है। बस फिर क्या, इस गतिविधि के बाद अंदाजा लगाया जा सकता है कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष shivpal singh yadav कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। वहीं राजनीतिक गलियारों में इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी शिवपाल को राज्यसभा भेज सकती है और जसवंत नगर सीट उनके बेटे आदित्य यादव को दे सकती है। अखिलेश ने विधानसभा चुनाव में आदित्य यादव को टिकट देने से इनकार कर दिया था। दरअसल यूपी चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद से ही अखिलेश और शिवपाल के बीच सब कुछ ठीक नहीं होने की चर्चाएं लखनऊ से दिल्ली तक दौड़ रही हैं। समाजवादी पार्टी की विधायक दल की बैठक में बुलाए नहीं जाने से नाराज होकर शिवपाल यादव एसपी गठबंधन यानी कि सपा गठबंधन के विधायक दल की बैठक में नहीं पहुंचे। इसके बाद शिवपाल के बीजेपी में जाने को लेकर भी तमाम अटकलबाजियां शुरू हो गई। फिलहाल अगर shivpal yadav पाला बदल लेते हैं तो कई लोगों को आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि कई मौकों पर अखिलेश ने खुद अपने चाचा पर आदित्यनाथ के संपर्क में रहने और भगवा पार्टी के प्रति नरम रुख अपनाने का आरोप लगाया है। हालांकि अब देखना ये होगा कि ये जो दिन प्रतिदिन नए-नए संकेत मिल रहे हैं, इसका परिणाम क्या होता है। शिवपाल क्या बीजेपी यानी कि भगवा रंग में रंगने वाले हैं या वो अखिलेश के साथ ही रहते हैं? ये जो जवाब है भविष्य में पता चलेगा और आपको हमारे जरिए पता चलेगा। और इस उत्तर को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही इस बात की खबर हम तक लगे हम आप तक तुरंत पहुंचा दें। नमस्कार।